Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम पहुंचे हुए हैं एक कपड़ा का फैक्ट्री में। आप पीछे की तरफ गाइज आप देख सकते हैं और इधर की तरफ आप गाइज देखेंगे तो पूरा जो है कि कपड़ा का फैक्ट्री ही है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम विजिट करने वाले हैं कपड़ा का फैक्ट्री में और आपको दिखाने वाले हैं कि किस प्रकार से जो है कि पानी से कपड़ा बनता है और कपड़ा मशीनों के द्वारा किस प्रकार से जो है कि कपड़ा बनता है। पहनता तो हालांकि सब कोई कपड़ा है, लेकिन कोई जानता नहीं है किस प्रकार से कपड़ा बनता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि कपड़ा किस प्रकार से बनता है। अगर आप
Please subscribe.
Channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि पानी के द्वारा कैसे कपड़ा बनता है और मशीन में जो है कि किस प्रकार से जो है कि कपड़ा तैयार किया जाता है, जो और हम और आप जो पहनते हैं। हालांकि जो कि आपको बैकग्राउंड में साउंड बहुत ही आ रहे होंगे क्योंकि ये जो है मशीन है जहाँ बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है, तो इसकी वजह से थोड़ा साउंड आ रही होगा, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो चलिए आज इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं बहुत सारा मशीन है, एक ही क्वालिटी का जो है कि मशीन है। इसमें से जो ओनली क्या है कि जो है कि पानी, ये पानी वाला मशीन है, ये इसको बोलते हैं water jet machine. और गाइस यहाँ पे देख सकते हैं ये पानी से जो है कि कपड़ा निकालता है। और यहाँ पे देख सकते हैं एक साइड में जो है कि बीम लगा हुआ है, मतलब धागे का। उसके बाद से आप गाइस देख सकते हैं ये जो बड़ा सा बीम है, इस धागा से ये जो इसमें जो है लग के उधर के तरफ गया है। उसके बाद से जो है कि पानी के प्रेशर के धार से जो है कि इस कपड़ा को इसमें बिनाता है। तो गाइस ये आप देख सकते हैं बहुत सारा जो है कि मशीन है। ये जो है कि डबल पन्ने का मशीन है, ये आप ये देख सकते हैं ये डबल पन्ने का मशीन है। इसमें से जो है गाइस एक साथ में दो कपड़ा निकलता है, ठीक है। और सिंगल पन्ने का मशीन में जो है इसमें क्या एक ही निकलता है। इसमें गाइस आप देख सकते हैं कि एक ही मशीन है, लेकिन आप नीचे की तरफ देखेंगे इधर तो दो जो है कि कपड़ा निकलेगा। और गाइस सिंगल पन्ने में एक ही कपड़ा निकलता है। तो ये गाइस इसमें डबल पन्ने में कुछ मुनाफा होता है इसमें। और गाइस ये सिंगल पन्ने का बात करें तो उसमें एक ही निकलता है। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन जो है कि इसका प्रोडक्शन होता है। तो आज के पहले आप अगर नहीं देखे होंगे तो यार वीडियो को पहले लाइक कर लीजिए। चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर लीजिए। चलिए हम सिंगल पन्ने वाला मशीन दिखाते हैं फिर से किस प्रकार से जो है कि चालू होता है, वो भी आपको मैं पूरा फुल डिटेल्स में समझाऊंगा और बताऊंगा कि किस प्रकार से जो है कि वो चालू होता है, किस प्रकार से पानी का प्रेशर मारता है और उसके बाद से जो है कि कपड़ा बुनाता है। तो गाइज बने रहिए इस वीडियो में। गाइज ये देख सकते हैं सिंगल पन्ने का मशीन है। और मशीन का बात करें तो देख सकते हैं इसमें लाइन बाय लाइन मशीन ही लगा हुआ है। इतना मशीन है कि आप काउंट भी नहीं कर सकते हैं, इतना मशीन है जो है कि कपड़ा प्रोडक्शन में। सूरत के अंदर आएंगे तो इसी प्रकार का जो है मशीन आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। और आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से जो है कि बुनाई होता है, वो भी आपको वीडियो में दिखाते हैं। गाइज यहाँ से आप देख सकते हैं ये जो धागा लगा हुआ है, उसके बाद से गाइज यहाँ देख सकते हैं धागा लगा हुआ है। ये धागा पानी के प्रेशर से जाता है और उधर की तरफ, उसके बाद से जो है कि पानी के प्रेशर से ये कपड़ा बिनाता है। तो गाइज आप देख सकते हैं नीचे की तरफ ये रोल तैयार हो रहा है बन के। उसके बाद से जो है कि दोस्तों रोल को निकाला जाएगा कुछ इस प्रकार से। रोल को निकाल के उसके बाद से आपको गाइज कपड़ा को खींच के उसके बाद से फोल्डिंग करके।
गाइस उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस में मिल में भेज दिया जाता है डाइंग करने के लिए। तो वो भी आप बोलिएगा तो डाइंग का भी वीडियो लाएंगे कि किस प्रकार से जो है कपड़ा तैयार होता है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी इसी प्रकार का नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए हमारे इस चैनल के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।